असंतोष को दबाने के लिए EVM का इस्तेमाल हो रहा है, उन्हें डर लग रहा है। अगर हमारा विरोध आज भी इतना हो रहा है, अगर सत्ता इनके हाथ में आ गई तो क्या होगा हमारा? इसलिए अपने सत्ता अपने हाथ में रखने के लिए EVM का इस्तेमाल सबको मालूम होने के बावजूद भी कर रहे हैं। और अब EVM से आगे का अपराध शुरू कर दिया है। अखबारों में आपने पढ़ा होगा, चुनाव आयोग कहता है कि लोकसभा और विधानसभा का संयुक्त इलेक्शन होना चाहिए, ज्वाइंट। क्यों? पैसा बचेगा बोलता है। क्यों? टाइम बचेगा। लोगों को लगता है अच्छी बात है, पढ़ने वालों को लगता है अच्छी बात है। ये बहुत भयानक है। ये लोकतंत्र को खत्म करने की साजिश है EVM से भी आगे की। कैसे, मैं बताना चाहता हूं। अगर किसी पार्टी को लोकसभा में मेजोरिटी में है, अगर बीजेपी को दो सौ बयासी सीटें हैं और राज्यों के चुनाव आते हैं तो राज्यसभा के आंकड़े बदल जाते हैं। जैसे बिहार में बदला, दिल्ली में बदला, बदला केजरीवाल इधर पंजाब में बदला, तो राज्यसभा में बैलेंसिंग नहीं, उनका लोकसभा में मेजोरिटी है और राज्यसभा के आंकड़े बदलने से बिल पारित करने में दिक्कत होती है। इसलिए उन्होंने नया तरीका निकाला, एक साथ दोनों पर कब्जा कर लो तो जो बाबा साहब अंबेडकर ने बैलेंस बनाया था, मेजोरिटी पार्टी के ऊपर भी बैलेंस बने रहना चाहिए राज्यसभा का, उसको खत्म करने का नया साजिश चल रहा है। किसी पार्टी ने अभी तक सोचा नहीं है ये कि क्या कर रहे हैं वो लोग। उनको लगता है दो चुनाव एक साथ हो जाए तो अच्छी बात है। अरे राज्यसभा लोकसभा दोनों को एक ही बार कब्जे में करना चाहते हैं, पांच साल का झंझट खत्म हो जाएगा। तो लोकतंत्र को भयानक खतरा पैदा हो रहा है। अखबार पढ़ते सारे लोग हैं, लेकिन सारे लोगों को समझ में आता है ऐसा जरूरी नहीं है ना। सारे लोग अखबार पढ़ते हैं, सारे लोगों को समझ में आ जाए जरूरी नहीं है। और उनके सारे षड्यंत्र को देश में केवल मात्र बामसेफ के कैडर ही जान सकते हैं, इसके अलावा कोई नहीं जान सकता। बामसेफ के लोग, बामसेफ के कैडर हर तरह के षड्यंत्रों को जानता है और षड्यंत्र को दुनिया के सामने, समाज के सामने एक्सपोज करता है कि देखो इनका चरित्र।
समाज की महत्वपूर्ण घटनाओं की जानकारी के लिए MNTv को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएँ ताकि आपको हर महत्वपूर्ण जानकारी मिलती रहे।